So hi this is Prabhat Ranjan. आज के इस वीडियो review करूंगा UIT RGPV University Institute of Technology Rajiv Gandhi प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की। तो UIT RGPV हमारे Bhopal Madhya pradesh में स्थित एक गवर्नमेंट engineering college है जिसकी स्थापना 1986 में हुई थी। और बात करें एनआरएफ रैंकिंग की तो अभी तक इन्हें कोई भी एनआरएफ engineering रैंकिंग प्राप्त नहीं है। हर College Review देखते आज की इस वीडियो में भी सबसे पहले इंटरनेट पर जितना भी डेटा अवेलेबल है like placements, admission process, cut off structure, बहुत क्विकली डिस्कस करने के बाद आराम से इत्मीनान से college and hostel life discuss कर रहे होंगे। तो स्टार्ट कर ले placement के साथ। तो सबसे पहले डेटा शेयर करना चाहूंगा कि हमारे पास अभी कोई भी ऑफिशियल डेटा अवेलेबल नहीं है, या तो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ डेटा, एक्चुअल डेटा जो आप ढूंढते हो like average package, placement percentage, ये सारे डेटा हमें देखने को नहीं मिले। सिर्फ कुछ कंपनीज का लिस्ट था, किन कंपनी ने कितनी हायरिंग्स की है, इससे मुझे नहीं लगता आपको कुछ आइडिया मिलेगा। खैर अगर आपको आइडिया चाहिए, यही सारे डेटा चाहिए तो आप इनके वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। और ना ही तो मुझे कोई इनका NIRF report, latest NIRF report देखने को मिला है। एनआरएफ रिपोर्ट में भी कुछ placement डिटेल्स होते हैं, बट फिर भी कुछ ना कुछ तो डेटा शेयर करना है। और जितना ज्यादा मुझे स्टूडेंट्स का कुछ ऑनलाइन review मिला, इन सभी को जितना मतलब जब तक मुझे संतुष्टि नहीं हुई तब तक मैंने इनके online reviews, different different reviews पढ़े और उनसे एक समरी, एक कंक्लूजन लाने की कोशिश कर रहा हूं कि 40 टू 50 परसेंटेज, कहीं पर स्टूडेंट्स ने 50 टू 60 परसेंटेज placement परसेंटेज बता रखा है, यानी लगभग 50 परसेंटेज के आसपास का placement परसेंटेज है। और ये सिनेरियो स्टूडेंट्स कंप्यूटर साइंस जैसे ब्रांचेस में भी बता रहे हैं। चलिए एक बार के लिए कंप्यूटर साइंस ब्रांचेस में 60% लेकर चल भी ले, फिर भी एक कन्विंसिंग placement परसेंटेज नहीं होता। तो स्टूडेंट्स का मानना यह है कि बस एक डिसेंट ओके ही सब placement है, यानी कि जिनको placement चाहिए उन्हें कुछ ना कुछ placement रिकॉर्ड्स चलिए एक बार को देखने को मिल जाएंगे। और किस प्रकार के placements हैं, तो कंप्यूटर साइंस में average package computer science IT जैसे ब्रांचेस में 4 से 5 एलपीए के आसपास को बताया जा रहा है। अभी रिसेंट का एक स्टूडेंट ने डेटा बताया, लाइक 50 एलपीए का शायद हाईएस्ट पैकेज गया, कुछ स्टूडेंट्स 40 एलपीए का हाईएस्ट पैकेज बता रहे, कुछ 20-24 एलपीए के आसपास बता रहे। खैर अगर 40-50 है भी तो वो गिने चुने स्टूडेंट्स को मिलता है। आपको बस ये कंसिडर करके चलना है कि ठीक है 40 50 20 30 एलपीए का भी कुछ हाईएस्ट पैकेज चला जाता होगा, लेकिन ऑन एन एवरेज हमें 4 से 5 एलपीए सीएस जैसे ब्रांचेस में भी देखने को मिल रहा है, जिसमें placement percentage max to max 50-60 percentage के आसपास का आज के डेट में हमें देखने को मिला है। और ये पैकेजेस भी कंप्यूटर साइंस जैसे ब्रांचेस में है, कंप्यूटर साइंस IT, उनसे थोड़ा नीचे आप इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे ब्रांचेस में जा सकते हो, वरना उसके नीचे हालत काफी ज्यादा खराब है placement के टर्म्स में। बट ऐसा नहीं है कि rgpv के अंदर हमारा ये इंस्टीट्यूट कोई खराब रैंक पर आता हो। rgpv के जितने भी अभी हमने इंस्टीट्यूट देखे, जो भी एवरेज इंस्टीट्यूट है, सब में लगभग हमें इसी प्रकार के placement रिकॉर्ड्स देखने को मिले हैं। तो आप इसे ये जज नहीं कर सकते कि इस इंस्टीट्यूट में खराब placements होते हैं। और खराब मतलब आप इसे उन सारे इंस्टीट्यूट से खराब सोच सकते हो like IIT, NIT, top private and government colleges से। वरना अगर आप लोकल स्टेट गवर्नमेंट जैसे कॉलेजेस ढूंढ रहे हो तो ऑन एन एवरेज हमें इसी प्रकार के placement रिकॉर्ड्स देखने को मिलते हैं। और अगर कहीं पर हमें बेटर placement रिकॉर्ड्स देखने को मिलते हैं तब वो आपके स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट हो, चाहे जो भी हो, क्रीमी लेयर के इंस्टीट्यूट्स में आ जाते हैं, जो हम स्टूडेंट्स का एक टॉप college कहते हैं, उन सभी इंस्टीट्यूट में आ जाते हैं।
बट इस इंस्टीट्यूट को भी हम एक तरीके से टॉप college कहेंगे क्योंकि fee स्ट्रक्चर जो आपसे लिया जाता है काफी एक अफोर्डेबल fee स्ट्रक्चर है, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया दिया जाता है, लेकिन college लाइफ में थोड़ी बहुत खामियाँ हैं जिसके बारे में हम आगे थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। फिलहाल अगर बात कर ले admission प्रोसेस की, तो सबसे पहले आप jee main का एग्जाम दे रहे होंगे और jee main के एग्जाम में जो भी रैंक बनेगा उसके बेसिस पर DTE MP counselling के थ्रू आपको कॉलेजेस एंड ब्रांचेस अलॉट हो रहे होंगे। बात कर ले cutoff की, तो हमारे पास jee main 2023 राउंड 2 यानी कि लगभग लास्ट राउंड समझकर चल सकते हो। General student home state quota Madhya Pradesh students के लिए cutoff का स्क्रीनशॉट लगा हुआ है। Like computer science engineering close हुआ था 62,951 रैंक पर और बाकी सारे ब्रांचेस की आप देख पा रहे हो। अब अगर आपको हर ईयर हर राउंड हर कैटेगरी cutoff चाहिए तो आप college प्रवेश की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। लेकिन एक डेटा बता दूं कि इस इंस्टीट्यूट में होम स्टेट और अदर स्टेट कैंडिडेट्स दोनों ही admission ले पा रहे होंगे। बात कर ले fee स्ट्रक्चर की, तो हमारे सामने detailed institute fee, tuition, hostel fee का स्क्रीनशॉट लगा हुआ है जिसमें mess fee अभी इंक्लूडेड नहीं है। तो mess fee के बिना अगर इंस्टीट्यूट, ट्यूशन, hostel सब कुछ मिला ले, mess fee को थोड़ी देर के लिए साइड में छोड़कर, उस केस में आपके 4 साल का टोटल बीटेक fee लगभग 1.5 लाख रुपए, 1.5 लाख लगने वाला है। और mess fee के बारे में स्टूडेंट्स ने बताया लगभग आपके 2.5 से 3 हजार रुपए पर मंथ हमें देखने को मिल जा रहे होते हैं। वहीं अगर आप S C S T candidate हो या फिर ओबीसी कैंडिडेट हो जिनका 3 लाख से नीचे इनकम है, annual income, family, annual family income, उनके लिए tuition fee and other fee पूरा माफ रहता है। अगेन एससी एसटी के लिए कोई कंडीशन नहीं है, डायरेक्टली उनका ट्यूशन fee और अदर fee माफ है। लेकिन वहीं ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए एक कंडीशन है कि एनुअल फैमिली इनकम 3 लाख से कम होना चाहिए, तो उस केस में आपका tuition fee and other fee माफ रहने वाला है। तो फाइनली हम पहुंचते हैं अपने college and hostel life most awaited topic के ऊपर। तो सबसे पहले इसी पॉइंट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा। हमारा UIT RGPV University Institute of Technology Rajiv Gandhi प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय आपके RGPV campus area, main campus के अंदर लोकेटेड है, 214 एकड़ campus एरिया में। कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि 400 एकड़ campus एरिया के आसपास है, लेकिन विकीपीडिया पे हमें ऑफिशियल डिटेल जो भी बोल सकते हो, विकीपीडिया का डिटेल मिला है 214 एकर्स का। इसी के साथ अगर हम बात कर ले किस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो अगर मेन campus rgpv के मेन campus में है तो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर ऑब्वियसली बढ़िया देखने को मिलेगा, लेकिन शिकायत स्टूडेंट्स को इवेंट्स एंड फेस्ट की तरफ से है, college कल्चर को लेकर, college एक्सपोजर को लेकर। स्टूडेंट्स का मानना यह है कि देखिए फैसिलिटीज में आपको बिल्डिंग्स काफी बढ़िया डिसेंट देखने को मिल जाएंगे, बड़े-बड़े मतलब ठीक-ठाक चमकते दमकते कुछ एक हद तक इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग्स हैं। आपके क्लासरूम्स भी बढ़िया थोड़े बहुत वेल फर्निश्ड मिल जाएंगे, आपको प्रोजेक्टर्स वगैरह की फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। और इसी के साथ अगर हम बात कर ले hostel भी डिसेंट हमें देखने को मिल जाते हैं, 2 सीटर रूम्स वाले hostel से आपके विद प्रॉपर डिसेंट फैसिलिटीज। लेकिन दिक्कत जहां आती है, चलिए hostel से कंटिन्यू करते हैं। पहले दिक्कत तो mess में है। mess का खाना स्टूडेंट्स का कहना है कि ना तो क्वालिटी बढ़िया है, ना ही हाइजीन में, मतलब हाइजीन और क्वालिटी इन दोनों में इशू है। और इसी के साथ स्टूडेंट्स का कहना है कि इवेंट्स एंड फेस्ट कंडक्ट नहीं कराए जाते।
इवेंट एंड फेस्ट के नाम पर आपका कुछ हद तक एक स्पोर्ट्स इवेंट हो जाएगा, लेकिन वो भी बहुत बड़े लेवल पर नहीं होता। थोड़ा बहुत अगर आपको कुछ इवेंट्स जानने ही है तो आपकी जो टेक्निकल एंड कल्चरल क्लब्स होते हैं स्टूडेंट्स की तरफ से, स्टूडेंट ऑर्गेनाइज्ड बॉडीज होते हैं, लाइक पढ़ाई से अगर कुछ आपका मन बहलाना हो तो कुछ cultural clubs like dance, photography, music जैसे अमूमन तौर पे हमें देखने को मिलते हैं engineering colleges में। इसी प्रकार आपके कुछ टेक्निकल क्लब्स होते हैं जहां पर एक नॉर्मल आमतौर पे कॉलेजेस में कुछ कार मॉडलिंग, कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स, कुछ कोडिंग जैसे हमें प्रोजेक्ट्स देखने को मिलते हैं। तो इनके तरफ से अगर कुछ इवेंट हो पाता तो यही सारी कुछ चीजें, वरना college की तरफ से जो ऑफिशियल एनुअल बड़े लेवल पर टेक्निकल एंड कल्चरल फेस्ट होते हैं वो सारी चीजें हमें इस college में देखने को नहीं मिली है। स्टूडेंट्स की तरफ से शिकायत बताया जा रहा है। इसी के साथ स्टूडेंट्स ने यह भी कहा है कि आपका शहर से काफी दूर पड़ जाता है college, जिसकी वजह से शहर आने जाने में थोड़ी दिक्कत होती है। अगर बात कर ले प्रॉपर कनेक्टिविटी के बारे में तो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन हमें देखने को मिलता है साढ़े ग्यारह किलोमीटर दूर Bhopal जंक्शन रेलवे स्टेशन, और नियरेस्ट एयरपोर्ट है पांच किलोमीटर दूर राजा भोज एयरपोर्ट Bhopal. अब इसी के साथ अगर हम बात कर ले, कुछ स्टूडेंट्स का यह भी कहना है कि आपके इंस्टीट्यूट में कुछ गैंग्स जैसे स्टूडेंट्स ने बना रखे हैं तो थोड़ा बहुत कभी कभार वायलेंस का भी माहौल बन जाता है। तो खैर हो सकता है ये सब्जेक्टिव हो, क्योंकि कुछ ना कुछ इंस्टीट्यूट में लाइक देखिए कितना भी बड़ा इंस्टीट्यूट हो, कुछ स्टूडेंट्स इस प्रकार आ ही जाते हैं जो थोड़े से आवारागर्दी टाइप वाले नेचर के होते हैं, तो उनका कभी कभार गैंग बन जाता है। बट अगर इस इंस्टीट्यूट में प्रॉपर गैंग नेचर है, प्रॉपर गैंग वाला माहौल बन रहा है, यानी कि बहुत सारे स्टूडेंट्स मिलकर वायलेंस या फिर college का माहौल खराब करने की कोशिश करें, तो जो भी स्टूडेंट्स UIT RGPV से इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें, वरना थोड़ा बहुत मतलब वायलेंस जैसी चीजें किसी भी जगह हो सकती है, चाहे वो college हो चाहे ऑफिस हो, वो बस लोगों के ऊपर है। और थोड़े बहुत एक आध दो लोग तो हर जगह लगभग देखने को मिल ही जाते हैं। बस आपको जरूरत यह है कि उन सभी लोगों से बचकर रहना। लेकिन एक प्रॉपर माहौल बन जाना कि यूजुअल तौर पे किसी के साथ भी मारपीट हो जाना, ये एक सीरियस इशू हो सकता है। तो अगर इस प्रकार की चीजें तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं। खैर ये वाला जो डिटेल है, गैंग वाला डिटेल, ये मुझे ज्यादातर स्टूडेंट्स से देखने को नहीं मिला, कुछ एक दो स्टूडेंट्स ने ही बोला है, तो ये सब्जेक्टिव हो सकता है, किसी के लिए हो किसी के लिए ना हो। तो इसी के साथ देखिए मेरे पास जितना भी डेटा आया मेरा फर्ज है शेयर करना। अब आगे जो भी स्टूडेंट UIT RGPV से इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरे जो भी फैक्ट्स हैं, मुझे जितने भी डिटेल्स मिले, इन सभी चीजों को वेरीफाई कर सकते हो कमेंट सेक्शन में लिखकर कि मैं जो बोल रहा हूं किस हद तक चीजें होती हैं और किस हद तक चीजें नहीं होती है। खैर जो भी मैं मेरा डिटेल्स है आप ही के जैसे बताए गए स्टूडेंट्स की तरफ से जो भी डिटेल्स मुझे मिले हैं मैं शेयर कर रहा हूं। इसी के साथ स्टूडेंट्स ने यह भी बताया है कि लाइक स्पोर्ट्स फैसिलिटी जो बेसिक बेसिक जो मेजर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज होते हैं, क्रिकेट, फुटबॉल, ये सारी चीजें हैं, लेकिन बहुत ज्यादा आप एक्सटेंसिव साइज में स्पोर्ट्स फैसिलिटी नहीं सोच सकते। मतलब डिसेंट एक college लाइफ देखने को मिल जाएगा विद प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया है, लेकिन college लाइफ को लेकर थोड़ा बहुत इशू है।
कुछ स्टूडेंट्स ने बताया कि अटेंडेंस का उतना ज्यादा इशू नहीं होता है, अगर आपको गेट, यूपीएससी या फिर किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का प्रिपरेशन करना हो कर सकते हो, क्योंकि placements उतने ज्यादा कुछ खास है नहीं इस प्रकार के कॉलेजेस में, तो ये सारे ऑप्शंस बन रहे होते हैं स्टूडेंट्स के पास। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स का ये भी कहना है कि 75% अटेंडेंस कभी कभार कुछ प्रोफेसर ने स्ट्रिक्टली फॉलो किया है, यानी 75% अटेंडेंस नहीं है तो आपको एग्जाम देने नहीं दिया जाएगा। इस प्रकार की चीजें भी हमें देखने को मिली हैं। तो जितने भी मेरे पास डिटेल्स थे, फैक्ट्स थे, मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। आज के इस वीडियो में इतना ही। अब जो भी स्टूडेंट्स UIT RGPV से इस वीडियो को देख रहे हैं, अभी तक का आपका अपना college एक्सपीरियंस कैसा रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आपका अपना college ओपिनियन हो, या फिर आज के इस वीडियो में किसी पॉइंट से सहमत या असहमत हो, या किसी पर्टिकुलर ब्रांच का latest updated placement data available हो, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोल कर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice day, wish you all the best for future, enjoy your journey.